पिसले वीडियो में हम लोगोंने मरेजमेंट की मीनिंग उसके concept उसके features को discuss किया और आज हम लोग मरेजमेंट objectives के बारे में discuss करेंगे जैसे कि हमने पहले ही बोला था कि इन छोटे वीडियो के थ्रू हम आपको जो भी आपकी classes में सुझाती हैं जो भी concepts आपके doubt में होते हैं उनको पूरा करने का प्रयास करेंगे तो हम बता दें आपको कि हर मरेजमेंट का कोई न कोई objective यानि goal होता है तो management की भी objectives होते हैं इसमें तीन चीज़े आती हैं सबसे पहला जो number है वह organizational objectives का यह पहला preference होता है कि जो भी उन्होंने planning में अपने goals या targets set किये हैं उनको पूरा करना इन organizational objectives में तीन में चीज़े discuss की गई हैं वह है पहला survival हर organization यह चाहता है कि वह survive करे करने का मतलब वह लंबे समय तक future में continue करें को कोई भी और सौट टम सर्वाइबल नहीं चाहता है कि second जो है वह सबसे important है profit profit जो होता है वह बहुत ही important मना जाता है किसी बिजनस के लिए अगर profit नहीं होगा तो ना ही हम survive कर पाएंगे और ना अभी growth पाएंगे थर्ड जो चीज इसमें discuss की गई है वह वह growth growth का मतलब होता है कि जो भी हमारी अभी current capacity है उसको increase करना चाहिए production के मामले में हो चाहिए वह human resource के मामले में हो या जो हमारे targets है उनको बढ़ाना कि इसके बाद जो हमारा जो second objective है वह social objective जैसे कि अबने बताया आपको पहला जो होता है वह preference में होता है पर यह हम नहीं बहुत सकते कि social objectives important नहीं है कि आज के जमाने में जहां consumer king है कि बहुत अच्छे समझता है कि हमारे लिए better क्या है अच्छा क्या है वहां पर हमको social objectives के बारे में भी ध्यान देनी जो होता है कि सबसे पहला जो इसमें important चीज है वह हमारा environment friendly method of production कि इसका मतलब यह होता है कि हमको business के अंदर pollution कम से कम generate करना है society हमेशा clean and green तभी होगी जब business हमारे कम से कम pollution generate करेंगे और उन्हीं methods का use करेंगे जो environment friendly हो या कम से कम pollution generate करते हूं है जो हमारा third objective है वो है personal objectives का मतलब होता है कि जो भी हमारे organization के अंदर काम करते हैं लोग और individuals के बारे में भी ध्यान देना है इन में क्या क्या आता है सबसे पहला उनको जो basic चीज होती है वह है salaries and perks जो भी हम financial या non-financial incentives देते हों वह proper होने चाहिए ताकि उनकी जो basic needs हैं वह पूरी हो सकें इसके बाद नेक्स होता है वह social and safety needs social and safety needs में हमको यह ध्यान देना है कि उनका जो respect है या उनको recognition है या उनका जो relation है वो दूसरे लोगों के साथ अच्छा हो उनको proper सम्मान मिले उनको proper पहचान मिले यह भी एक personal objective माना जाएगा इसके बाद उनका proper growth उनको time time पे या उनके work में उनको next level पहुचाना उनका promotion करना उनको अललोग incentives देना यह सब भी personal objectives में आएगा और लास्ट जो है वो यह है कि तीनों ही objectives equally important होते हैं अगर हम यह कहें कि कोई ज्यादा important है या कोई कम important तो ऐसा नहीं है तीनों ही बराबर से important है और हर management यही प्रयास करता है कि तीनों को हम एक साथ लेके चलें या coordinate करके चलें कि किसी भी objectives को उपर नीचे करने से सीधी सी बात है हमारे जो organization में हैं उसमें काफी सारी problems आ सकती है तो इसके बाद हम लोग को discuss करना है importance of management के बारे में सबसे पहला जो हमारा importance है कि इससे हमारे जो तीनों goals हैं वह पूरे होते हैं चाहे वह इंडिविज्वल के goals हों चाहे वह सोसाइटी के goals हों या organization के goals हों वह सारे अच्छी हो जाते हैं कि proper management से जो second फायदा जो होता है वह होता है कि उससे हमारे organization की efficiency बढ़ती है efficiency के बाद जो next होता है वह होता है हमारा optimum utilization of resources यानि जो भी हमारे पास resources है उसका हम लोग सही तरीके से यूज कर पाते हैं कि फेस्टेज नहीं होता या वेस्टेज बहुत ही कम होता है अगला जो है हमारा वह है इट हेल्प्स इन क्रिएटिंग डायनायमिक ऑर्गनाइजेशन डायनायमिक का मतलब होता है कि जो फ्रीक्वेंट्ली चेंजिंग इन्वार्मेंट है उसके हिसाब से हमारा और्गनाइजेशन एड्जेस्ट कर सके हम लोग जानते हैं कि हमारे जो बिजनस होता है उसको करनेवाले बहुत सारे अससे बहुत सारे इंटरनल आश्वैल एस वह एस इंटस्टरनल फैक्टर div Sun जो हमारे बिजनस कोफेक्ट कर सकते हैं और अगर हम प्रॉप्र मेनेज़मेंट करते हैं तो उन चेंजिस से हमारे बिजनस में बहुत ही कम एफेक्ट होगा और लास्ट जो इंपोर्टेंस है वो है डेवलप्मेंट औफ ससाइटी एक अच्छा मरेजमेंट अपने और गोल के साथ साथ ससाइटी के बारे में भी देखता है और उसको डेवलप करने का प्रयाज करता है